अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, अगर आप लोग Saudi Arabia में रहते हैं तो आपके लिए ये वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप लोग ये गलती करेंगे तो आपको खुरूज नहाई लगाकर कंपनी भेज देगी। ऐसा कुछ भी नहीं है कि नया कानून आने से आपके ऊपर कोई भी कंपनी खुरूज नहाई नहीं लगा सकती या कोई भी कफील आपको खुरूज नहाई नहीं भेज सकती, ऐसा कुछ भी नहीं, क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हो चुका है। अगर आप लोग नया कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करते हैं तो कंपनी धमकी दे रही है। बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके बोला है, कमेंट करके पूछा है कि भाई कंपनी मुझे धमकी दे रही है, तो क्या 14 मार्च को जो Kafeel_system का कानून आया खत्म कर दिया गया है, तो क्या हमको खुरूज नहाई लगा सकती है? तो मेरे भाइयों लगा सकती है। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हुआ है, बहुत सारे लोगों का खुरूज नहाई भी लग चुका है, क्योंकि उसने जो पेपर है एक्सेप्ट नहीं किया है। तो ये गवर्नमेंट और कंपनी मिलकर हम लोगों को घुमा रही है। पता नहीं 14 मार्च को क्या लागू हुआ। जैसा कि लेबर के लिए कहा गया था आज़ादी का दिन है, ऐसा कुछ भी नहीं मेरे भाई, आज़ादी का दिन नहीं है। सब के सब गवर्नमेंट की तरफ से भी यही कहा गया था कि 14 मार्च से Kafeel_system को खत्म कर दिया गया है, लेकिन कानून अभी तक लागू नहीं किया गया है कि 14 मार्च के बाद कोई भी कफील खुरूज नहाए या Final Exti या छुट्टी नहीं लगा सकती अपनी मर्जी से। तो लेबर को क्यों अधिकार नहीं दिया गया अभी तक? लेबर को तो अधिकार दिया जाना चाहिए अभी तक कि वो अपने मर्जी से छुट्टी लगाए या खुरूज लगाए। अभी लेबर को कोई भी अधिकार नहीं दिया गया है कि अपने मर्जी से वो छुट्टी लगा सके या खुरूज लगा सके या किसी कंपनी में जा सके। बहुत सारे लोग तो ऐसा किए हैं, किसी कंपनी में ट्रांसफर लिए हैं लेकिन उसका हो गया है, लेकिन बहुत सारे लोग अभी भी परेशान हैं। तो नया कानून आने से कोई भी फायदा नहीं हुआ है। मैं यही कहना चाहूंगा, आप लोग जिधर काम करते हैं तो अपने नौकरी को खतरा में मत डालिए, जहां रहते हैं वहां किसी इस तरह से एक्सेप्ट कर लीजिए। जब आप लोग नया कानून में आ जाएंगे उसके बाद कोई भी कंपनी या कोई भी कफील आपको खुरूज नहाई नहीं लगा सकती है। ये सिस्टम, ये अपडेट आया है, तो मैं सोचा हूं आप लोगों के साथ थोड़ा शेयर कर दिया जाए ताकि आप लोग थोड़ा अलर्ट हो जाए, सावधान हो जाए। बस वर्कर को खुश करने के लिए ये कह दिया गया 14 मार्च से Kafeel_system को खत्म कर दिया गया है, लेकिन मैं अभी देख रहा हूँ वही कफील है, वही हर चीज है। लेबर के हाथ में अभी कुछ भी नहीं आया है, वर्कर के हाथ में अभी कुछ भी नहीं आया है। बस कहने के लिए कह देता है इस वेबसाइट पे जाकर रजिस्टर करो और वहां पे पूरा डिटेल चेक करो और आप लोग देख सकते हैं, लेकिन कोई भी फायदा का चीज अभी तक नजर नहीं आया है। तो आप लोग ही बताइए क्या किया जाना चाहिए। अगर आप लोगों के साथ ऐसा हुआ है तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि मेरे साथ ऐसा हुआ है, कंपनी मुझे धमकी दे रही है, क्योंकि हर कंपनी अपने अपने हिसाब से चोर बाजारी कर रही है। कॉन्ट्रैक्ट पेपर पे सैलरी कम लिख रही है, उसके बाद वहाँ पे जो काम कराने का सिस्टम है 12 घंटा 10 घंटा कराते हैं, लेकिन वहाँ पे 8 घंटा लिखा जाता है और लोगों को गुमराह करने के लिए पूरा चाल चल रहा है और धमकी दे रहा है, अगर साइन नहीं करोगे, एक्सेप्ट नहीं करोगे तो हम तुम्हें खुरूज नहाए भेज देंगे। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हो चुका है। तो मैं मजबूरी में वीडियो बनाया, क्योंकि मैं भी पहले बता दिया था कि आप लोगों को कोई भी खुरूज नहाए नहीं लगा सकता है, लेकिन ऐसा हो रहा है, ऐसा मामला आया है मेरे सामने, तो मैं सोचा हूँ आप लोगों को थोड़ा अलर्ट कर दूं। अगर आप लोग इस चोर बाजारी से बचना चाहते हैं तो आपको किसी न किसी कंपनी के साथ एग्रीमेंट करना ही पड़ेगा, उसके बाद ही आप लोग इस सिस्टम में शामिल हो सकते हैं। उसके बाद अपने मर्जी से कुछ भी करेंगे, बाद में आने वाले टाइम में ये पूरा डिटेल आएगा, लेकिन अभी धमकी पे धमकी आ रहा है। तो आप लोग ही बताइए क्या किया जाना चाहिए। तो छोटा सा जानकारी था, मैं सोचा हूँ आप लोगों के साथ शेयर कर दिया जाए ताकि आप लोग भी थोड़ा अलर्ट हो जाए। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज। कोई सवाल हो तो कमेंट करके जरूर पूछे।